अगर आपको बड़े बड़े मेडिकल शब्द समझ नहीं आते, लेकिन दिल की सेहत की फिक्र है तो ये वीडियो आपके लिए ही है। heart attack, जिसे दिल का दौरा भी कहते हैं, वो तब होता है जब हमारी खून की नलियों में कुछ रुक जाता है। यानी हमारे दिल को जितनी ऑक्सीजन और खाने की जरूरत है, वो नहीं मिल पाती। इससे दिल की मांसपेशियां खराब होने लगती हैं। खून की नलियों में कोलेस्ट्रॉल जमना, सिगरेट पीना, हाई ब्लड प्रेशर, शुगर और टेंशन, ये सब इसकी बड़ी वजहें हैं। सीने में तेज दर्द होना, बाएं हाथ में दर्द और सांस लेने में दिक्कत होना, ये इसके आम लक्षण हैं। अब बात करते हैं heart failure की। इसमें हमारा दिल शरीर के अलग अलग हिस्सों तक खून नहीं पहुंचा पाता। बहुत दिनों से हाई ब्लड प्रेशर रहना, heart attack होना और दिल की कोई पुरानी बीमारी होना, ये इसके कारण हो सकते हैं। सांस फूलना, पैरों में सूजन आना और थकान होना, ये इसके लक्षण हैं। heart attack तो एकदम से होने वाली बीमारी है, वहीं heart failure धीरे धीरे होने वाली समस्या है। दोनों ही हालत में जल्दी से इलाज कराना और डॉक्टर की सलाह मानना बहुत जरूरी है। अपनी सेहत का ध्यान रखो और दिल की बात को हल्के में मत।